Hello friend, welcome to my second channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं green olympiad के क्वेश्चंस। इस वीडियो को आप यूटिलाइज कर सकते हैं green olympiad की प्रिपरेशन के लिए। इसके अंदर आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है और कमेंट करके बताना है कि आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है। तो जैसे ये स्क्रीन पर आप क्वेश्चन रीड कर सकते हैं, which of the following is known as the roof of the world. यानी इस क्वेश्चन के अंदर आपको रूफ ऑफ द वर्ल्ड के बारे में पूछा जा रहा है कि किस चीज़ को हम रूफ ऑफ द वर्ल्ड बोलते हैं। ऑप्शन ए में आपको बोला जाता है कि तिब्बतन प्लेटो, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है अमेरिकन प्लेटो, ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है रशियन प्लेटो और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है मंगोलियन हाईलैंड्स। तो ये चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए हैं। इन चारों ऑप्शन में से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन के अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो जो फर्स्ट ऑप्शन आपको दे रखा है तिब्बतन प्लेटो, इसे रूफ ऑफ द वर्ल्ड बोला जाता है। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन का आंसर आपके लिए ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है the transfer of nutrients from one animal और plants to another is called a food dash. अब देखो, जब भी कोई वन प्लांट से दूसरे प्लांट के अंदर या फिर एनिमल से दूसरे एनिमल के पास जब भी कोई फूड वगैरह यानी कि न्यूट्रिएंट्स जब ट्रांसफर होते हैं तो इस प्रोसेस को बोला, बोला क्या जाता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जैसे यहाँ पे आपको मेंशन भी किया गया है इसे फूड डैश। अब ये जो डैश है, डैश की जगह हम क्या फिल करें कि हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है कि इसे फूड लैडर बोलते हैं, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इसे फूड टावर बोलते हैं, ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इसे हम बोल सकते हैं फूड सीक्वेंस, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है नन ऑफ द अबव। यानी कि ये तीन ऑप्शन तो आपको दे रखे हैं, ऑप्शन ए, बी और सी में दे रखे हैं, इनमें से कोई भी नहीं है, यानी कि आप यहाँ पे ऑप्शन डी चूज कर सकते हैं। अगर इस क्वेश्चन की करेक्ट आंसर की बात करें, यानी कि जब भी किसी न्यूट्रिएंट्स की वैल्यू जो भी है, चाहे वो एनिमल से या फिर प्लांट से किसी और के अंदर ट्रांसफर होते हैं, तो इस प्रोसेस को आप बोल सकते हो फूड लैडर। यानी कि जो फर्स्ट ऑप्शन दे रखा है फूड लैडर, ये आप फिल कर सकते हो, तो ये आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यानी कि आप ये कह सकते हो इस क्वेश्चन में आपको फूड लैडर की डेफिनेशन एक तरह से दे रखी है। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आप ऑप्शन ए को चूज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, what is the term use for a person who fits and repair pipe, fixture, tape and so on for water supply and sanitation. आप लोगों ने घर पे कभी ना कभी रिपेयर वगैरह का काम जरूर करवाया होगा। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि ऐसे पर्सन जो कि पाइप वगैरह को फिट करते हैं, उन्हें रिपेयर करते हैं, या फिर कोई भी फिक्चर वगैरह या टैप वगैरह लगाते हैं, तो या फिर कह सकते हो कि जो वाटर सप्लाई से रिलेटेड और सैनिटेशन से रिलेटेड जो काम करते हैं उन्हें हम बोलते क्या है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, और यहाँ चार ऑप्शंस भी आपको दे दिए गए हैं। जैसे ऑप्शन ए में आपको बोला जा रहा है इसे मैसोन बोल देते हैं, ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इसे हम प्लम्बर बोलते हैं, और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है इसे हम आर्किटेक्ट बोलते हैं, और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है इसे हम इलेक्ट्रीशियन बोलते हैं। देखिए पाइप वगैरह से रिलेटेड है और वाटर सप्लाई से रिलेटेड है, तो आप बहुत आसानी से क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं कि प्लम्बर इस तरह के काम करते हैं। ठीक है, तो ये बहुत ईजी सा क्वेश्चन था। कभी-कभी आपके green olympiad पेपर के अंदर कुछ क्वेश्चन आपको बहुत ईजी भी मिलेंगे, बस आपको बस मिस्टेक नहीं करनी है और सही क्वेश्चंस को अपने प्रॉपर तरीके से अटेम्प्ट करना है ताकि आपके मार्क्स अच्छे खासे आ जाएं। तो यहाँ पे आप ऑप्शन बी को चूज कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है are there puddles around your home और school, how do puddles dry naturally. आप लोगों ने कभी ना कभी अपने घर के आसपास जो खुला मैदान है वहां पे आप लोगों ने कहीं पे पानी इकट्ठा हुआ देखा होगा। तो क्वेश्चन भी उसके अकॉर्डिंग ही पूछा जा रहा है आपसे कि आपके घर के आसपास या फिर आपके स्कूल के आसपास कहीं ऐसा एरिया है जहां पानी इकट्ठा हो रखा हो, जैसे रेन बारिश वगैरह आती है तो पानी इकट्ठा होता है, उसी के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये जो पानी इकट्ठा होता है ये ड्राई कैसे होता है नेचुरली, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं क्या है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब देखो यहाँ चार ऑप्शंस आपको दे दिए गए, ठीक है। जैसे फर्स्ट ऑप्शन में आपको बोला जा रहा है कि जब ये पानी ड्राई हो जाती है यानी पडल्स ड्राई जो होता है इसे हम कंडेंसेशन बोल सकते हैं। और ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इसे हम इवोपरेशन बोल देते हैं। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है ये जो पानी है इसके बारे में बताया जा रहा है ये मिक्स हो जाते हैं और सॉइल के साथ, जैसे ऑप्शन दे रखा है मिक्सिंग विद सॉइल, इसे हम बोल सकते हैं। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है नन ऑफ द अबव, यानी कि जो तीनों ऑप्शन जो दे रखे हैं ये तीनों ऑप्शन गलत हैं अकॉर्डिंग टू ऑप्शन डी। ठीक है, तो ये चार ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, इनमें से करेक्ट आंसर क्या है ये आपको बताना है। जैसे आपने कहीं ना कहीं ग्राउंड में इस तरह से देखा होगा कहीं कहीं पानी इकट्ठा हो जाता है बारिश की वजह से, तो जब हीट वगैरह पड़ती है, ठीक है, तो ये पानी इवेपोरेट होकर के दोबारा बादल में चले जाते हैं। ठीक है, तो इस जो प्रोसेस है इस प्रोसेस को हम बोल सकते हैं इवोपरेशन, यानी कि जो बी ऑप्शन आपको दे रखा है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ आप ऑप्शन बी चूज कर सकते हैं अपने आंसर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि human needs water for drinking, the amount of water that each person needs depend on the body temperature, the level of activity and other factor. देखिए हर एक इंसान को, हर एक ह्यूमन के लिए बोला जा रहा है कि इनको वाटर की जरूरत पड़ती है, पानी तो सभी के लिए जरूरी है, बिना पानी के तो हम सर्वाइव भी नहीं कर सकते हैं। और ये इसकी क्वांटिटी की अगर हम बात करें, यानी इसके अमाउंट ऑफ वाटर की अगर हम बात करें कि कितना वाटर की जरूरत पड़ेगी, ये डिपेंड करता है हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर है उसके ऊपर और जो लेवल ऑफ एक्टिविटी, यानी कि किस टाइप का हम हार्डवर्क करते हैं, किस टाइप का काम करते हैं, इस चीज़ के ऊपर भी निर्भर करता है। और साथ के साथ कुछ और भी फैक्टर है जो ये रोल प्ले करते हैं कि कितने पानी की हमें जरूरत पड़ती है। इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछा जा रहा है consuming inadequate वो amount of water can cause. अगर आप प्रॉपर तरीके से पानी नहीं पी, पियोगे, पानी की कमी रहेगी, तो उसकी वजह से क्या प्रॉब्लम हो सकती है, उस प्रॉब्लम को आपको आइडेंटिफाई करना है। तो जैसे यहाँ चार ऑप्शंस दे रखे हैं, इन चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही है, यानी कि यहाँ पे जो भी डिसीज हो सकती है, जो भी प्रॉब्लम हम फेस कर सकते हैं, उसके बारे में आंसर में दे रखा है और हमें सही आंसर यहाँ पे चूज करना है। ऑप्शन ए में बोला जा रहा है कि ये जो प्रॉब्लम हो सकती है इसे हम कहते हैं इवोपरेशन, ठीक है, अकॉर्डिंग टू ऑप्शन ए। और ऑप्शन बी में आपको बोला जा रहा है इसे हम डिहाइड्रेशन बोलते हैं। और ऑप्शन सी में आपको बोला जा रहा है कि इस चीज को, यानी कि ये जो प्रॉब्लम हम फेस करते हैं ये जो है इसको हम बोल सकते हैं कंडेंसेशन। और ऑप्शन डी में आपको बोला जा रहा है ऑल द अबव, यानी कि जो ऑप्शन ए, बी और सी में जो दे रखा है ये सारे के सारे बिल्कुल सही है। आपके अकॉर्डिंग करेक्ट आंसर क्या है ये आपको चूज करना है। तो जब भी वो हमारी बॉडी में पानी अगर प्रॉपर ना पहुंचे, यानी कि हम ठीक ठाक पानी की जो अमाउंट हमें चाहिए वाटर का, अगर उस क्वांटिटी में अगर पानी नहीं पीते हैं तो हमारे हमारी बॉडी में हम फील करते हैं डिहाइड्रेशन, ठीक है। तो आप कह सकते हो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर बिल्कुल सही अटेम्प्ट करें, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी और green olympiad से रिलेटेड वीडियो मैं आपके लिए अपलोड करूं, ताकि आप green olympiad में अच्छा स्कोर कर सकें, ठीक है। तो channel friends at the rate preparation यानी इस चैनल को, और इसके अलावा मेरा चैनल है MrKrishnaShah, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो इसकी नोटिफिकेशन आपके पास रिसीव हो सके। टेलीग्राम पर मेरा एक ग्रुप है जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दे रखा है, उस पर क्लिक करके जरूर ज्वाइन कर लीजिए। अगर आप केंद्रीय विद्यालय के स्टूडेंट हैं तो ये लिंक जो है आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो सकती है, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड सारी अपडेट आपको टाइम टू टाइम इस ग्रुप के अंदर मिल जाएगा। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहाँ आप मैसेज करके अपने डाउट्स पर्सनली मुझसे चैट पर पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.